Hello my dear students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. व्याकरण की यात्रा में हम आ गए हैं समास तक। बहुत सारे टॉपिक्स हम पढ़ चुके हैं, बहुत सारे हम पढ़ने वाले हैं, ताकि आप एकदम शुद्ध और सही व्याकरण को पढ़ लें, सीख लें, ताकि व्याकरण का जो शास्त्र hindi को शुद्ध रूप से आपको पढ़ना और लिखना सिखाता है, तो इसको पढ़ने के बाद आपसे hindi में होने वाली जो अशुद्धियां हैं, जो अक्सर बोलते समय और लिखते समय होती हैं, उनका जो लेवल है वो बिल्कुल शून्य पर आ जाए और आप एकदम शुद्ध वर्तनी सही सही लिख सकें और साथ ही साथ बोल सकें। जो वैचारिक स्तर है आपका वो भी इससे बहुत इंक्रीज होगा, क्योंकि जैसे जैसे हम व्याकरण के टॉपिक पढ़ते हैं, जो हमारे सोचने और बोलने की जो प्रतिभा है वो निखरती जाती है। और इसके बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि जो रचनात्मक पार्ट होता है hindi का, वो आप बहुत अच्छे से कवर कर लेंगे। तो इसी श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हैं समास को लेकर। समास को हम यहाँ पर पढ़ना शुरू करते हैं। क्या होते हैं समास, कितने प्रकार के हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। समास शब्द का प्रयोग आपने सुना होगा हमेशा संक्षिप्तीकरण के लिए। जब बात बहुत बड़ी हो, उसको अगर कम शब्दों में कहना है तो हम समास का प्रयोग कर सकते हैं। कैसे, वो आप यहाँ पर देखेंगे। दो या दो से अधिक शब्दों को संक्षिप्त करके जब नया शब्द बनाने की जो प्रक्रिया होती है, जो विधि होती है, जिसे प्रोसेस भी कहते हैं, वो समास कहलाती है। दो या दो से अधिक शब्द, ध्यान दें और उसको संक्षिप्त करना। यानी समास शब्द का अर्थ है संक्षेप, अर्थात छोटा करना। किसी बहुत बड़ी सी बात को जिसको कहने में बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग हो रहा है, बहुत अतिरिक्त समय का प्रयोग हो रहा है, तो उसको कम करने के लिए, क्योंकि देखिए हर बात बहुत बड़े तरीके से फैला फैला कर नहीं कही जा सकती है। कई बार हमारे पास समय भी कम होता है, चाहे वो लिखने की बात की जाए या बोलने की बात की जाए। अब आपको मान के चलिए किसी स्कूल में आप भाषण दे रहे हैं और आपको दो मिनट का समय मिला है उसे बोलने के लिए, तो अगर आप बात को बहुत लंबा लंबा एक ही बात को खींच खींच कर बोलेंगे, देर तक बोलेंगे, तो आप अधिक वाक्य नहीं बोल पाएंगे। और आप संक्षिप्तीकरण में जब वाक्य बोलेंगे तो आप कम समय में बहुत सारा बोल पाएंगे। तो ऐसी ही समस्याओं का निराकरण कौन करता है? समास करता है। ठीक ऐसे ही परीक्षा में मान के चलिए किसी उत्तर को आप बहुत बड़ा, अगर आपको लिखना है कि राजा एक महल में रहता था और उसी महल में उसके पुत्र और पुत्री भी रहती थी, तो अगर आप समास के प्रयोग नहीं जानते तो आप क्या लिखेंगे? राजा अपने महल में रहता था और राजा जिस महल में रहता था उसी महल में राजा की कन्या और राजा का पुत्र भी रहा करता था। छोटी सी बात कि तीनों एक ही महल में रहते थे कहने के लिए हमने कितने अधिक समय का प्रयोग किया, लेकिन उत्तर में तो आपको उत्तर लिखने के लिए इस प्रश्न में एक ही मिनट मिलने वाला है। क्या करेंगे तब आप?
तब ऐसी स्थिति में आप समास का प्रयोग करेंगे कि राजमहल में तीन लोग रहते थे, राजा, उसका राजकन्या और साथ ही राजपुत्र और राजपुत्री साथ में रहते थे। कितने छोटे वाक्य में हमने तीनों का निवास स्थान उस राजमहल को बना दिया। क्या हुआ? समय भी बचा, बात भी कह दी गई और साथ ही साथ अतिरिक्त समय में आप उत्तर को निखारने में अपना समय दे सकते हैं। तो ऐसी ही समस्याओं के लिए हम क्या पढ़ते हैं hindi में? समास पढ़ते हैं। बहुत सारी ऐसी चीजों के निराकरण को समास का नाम दिया जाता है। तो समास यानी संक्षेप अर्थात छोटा करना, बहुत बड़े किसी वाक्य के हो संक्षिप्तीकरण प्रदान करना। रसोई के लिए घर, रसोई घर के स्थान पर, रसोई के लिए घर के स्थान पर रसोई घर कहना। अगर मैं आपसे पूछूं मम्मी इस समय क्या कर रही हैं, तो आप क्या कहेंगे? मैम वो रसोई घर में भोजन बना रही हैं। इससे बेहतर आप लिख दीजिए वो रसोई घर में है भोजन बना रही हैं, या फिर वो रसोई घर में है, तो मैं समझ जाऊंगी ना कि वो भोजन बना रही है वहां पर। तो संक्षिप्त रूप से बात करना कभी-कभी बेहद आवश्यक हो जाता है और वही जो आवश्यक समय है जिसमें हमें कभी-कभी समय और ऊर्जा दोनों को बचाना होता है, उसमें समास बड़ा काम देते हैं। कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक अर्थ प्रकट करना। अब आप ये ना समझें इसको कि जब आपको जैसे पांच लाइन लिखी हुई है, इसको छोटा करना है, आपको तीन लाइन में लिखना है, तो आप यहाँ पर उसको बस लाइन छोटी-छोटी कर दें, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर जो वाक्य हैं या जो बड़े वाक्यांश हैं उनको सार्थक शब्दों से छोटा किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, रसोई के लिए घर के स्थान पर रसोई घर, तो इसका अर्थ कम नहीं हुआ है, सिर्फ शब्द कम हुए हैं, उसका भाव कम नहीं हुआ है, सिर्फ शब्द कम हुए हैं। तो इस चीज़ का खास तौर पर आपको ध्यान रखना है कि किस प्रकार बात का अर्थ भी खत्म ना हो और शब्द भी कम हो जाए, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। कम से कम शब्दों में अधिक अर्थ प्रकट करना समास का मुख्य उद्देश्य होता है। यानी बिल्कुल आप ऐसा ना समझ बैठे कि यहाँ पर तो आ, किसी बात का कम से कम शब्दों में आपको कहना है, लेकिन अर्थ बहुत वृहद रहेगा, बहुत बड़ा रहेगा। आप देखिए जो बड़े-बड़े लेखक, कवि, साहित्यकार आदि होते हैं, वो ऐसे ही शब्दों का प्रयोग अक्सर अपने लेखन में किया करते हैं। पढ़ते हैं आगे कि समास की अन्य विशेषताएं क्या हैं। समास की प्रक्रिया के बाद जो नया शब्द बनता है उसे सामासिक शब्द पद या समस्त पद कहते हैं। यानी मेन जो वर्ड निकल के आता है ना पूरे प्रोसेस के बाद, उसे सामासिक शब्द या फिर समस्त पद कहा जाता है।
समास विग्रह, समस्त पद को फिर से पहले जैसी स्थिति में लाने की प्रक्रिया समास विग्रह कहलाती है। जैसे आपने संधि पढ़ा है तो आपने संधि विच्छेद पढ़ा होगा ना, कि संधि को कैसे विच्छेद करते हैं, कैसे अलग करते हैं, फिर संधि करने के लिए उसको कैसे जोड़ते हैं। ठीक वैसे ही समास की जो प्रक्रिया होती है उसको विग्रह करना मतलब उसका फैलाव करना, लेकिन वापस से उसको पहले जैसी स्थिति में लाना तो समस्त पद और समास विग्रह कहलाता है। अब यहाँ देखिए, जैसे समस्त पद है, क्या शब्द है? विद्यालय, छोटा सा शब्द है विद्यालय। लेकिन जब हम इसको थोड़ा विस्तार देंगे तो हम क्या लिखेंगे? विद्या के लिए आलय, यानी पढ़ने के लिए, विद्या अध्ययन के लिए जो आलय यानी घर बनाया गया है उसका नाम क्या रखा गया है? विद्यालय रखा गया है। तो आलय का अर्थ होता है घर, ठीक है। फिर है विश्राम गृह, विश्राम के लिए बनाया गया गृह। अगर अब आपको बताना है कि मंत्री जी कहाँ रुके हुए हैं तो आप कहेंगे मंत्री जी विश्राम के लिए बनाए गए घर में रुके हुए हैं और वहां आराम कर रहे हैं। इससे बेहतर आप क्या कह सकते हैं, मंत्री जी विश्राम गृह में हैं, यानी वो वहां डेफिनेटली वहीं पर रुके हैं और वहीं पर उनका आराम हो रहा है। तो आपने कितने दो वाक्यों का जो था उसको आपने एक वाक्य में कन्वर्ट कर दिया और आपकी बात की महत्व भी बना रहा और साथ ही शब्द भी कम हो गए। तो विश्राम गृह यानी विश्राम के लिए बनाया गया घर, ठीक है। इस प्रकार हमने यहाँ पर जो समा, समस्त पद है उसको देखा कि पूरा एक कंप्लीट नया वर्ड जो रहता है वो होता है समस्त पद, और जब उसको इस तरीके से विस्तार करके लिखा जाता है तो वो कहलाता है समास विग्रह। समस्त पद में दो पद होते हैं। अब मैं आपसे बार बार ये पद शब्द का प्रयोग करने वाली हूं तो आप समझ लीजिए कि ये पद क्या होता है। अब विद्यालय, विद्यालय आप अपने अगर नई हिंदी के हिसाब से लिखें तो आप विद्यालय को ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो आप कंफ्यूज ना हो, वो जो पहले वाला दिया था वो लिखा हुआ है वहां पर, तो जो विद्यालय है वो हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो विद्यालय लिखने के लिए जो विद्या है ये दो शब्दों से मिलकर बना है। किस किस से मिलकर बना है? एक तो बना है ये विद्या धन आलय, ठीक है। तो ये आपको इतना पता चल गया कि दो शब्दों से मिलकर बना है। ये है एक शब्द, ये है दूसरा शब्द, ठीक है। इसको कहेंगे हम पूर्व पद क्योंकि ये पहले आ रहा है, और ये है उत्तर पद, उत्तर मतलब बाद में, उत्तर पद। तो जब भी मैं आपसे पद की बात करूं तो पद का अर्थ होता है यहाँ पर शब्द, ठीक है। पद यानी यहाँ पर शब्द से मतलब है, और विद्यालय में दो शब्द हैं, विद्या और आलय। तो विद्या जो उसका पहला शब्द है वो होगा पूर्व पद, और जो उसका आलय है वो होगा उत्तर पद। तो अब यहाँ देखिए, विद्यालय समस्त पद, विद्या पूर्व पद, आलय उत्तर पद। विद्या के लिए आलय, ये कहलाएगा समास विग्रह।
समास को बड़ा कर देना और समस्त पद यानी मुख्य शब्द जो निर्माण हुआ है उसके बारे में कहना। समास के मुख्यतः छह भेद होते हैं। कौन कौन से? अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। ठीक, एक बार फिर से पढ़ा देती हूँ ताकि जो उच्चारण की कोई अशुद्धि है तो आपको क्लियर हो जाए। अव्ययी भाव, अव्ययी है ना, अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, जिसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। द्वंद्व समास को भी आप द वन द व, यहाँ पर द्वंद्व इस तरीके से भी लिख सकते हैं। वो एक्चुअली आपकी टाइपिंग की पुरानी हिंदी है, लेकिन आप इनको दोनों शब्दों को इस प्रकार भी लिख सकते हैं। द्वंद्व समास और अंत में आया बहुव्रीहि समास, बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास। तो इस प्रकार हम छह प्रकार के समास को किस प्रकार पढ़ेंगे वो आप यहाँ पर समझ लीजिए। जिस समास का पहला पद, अब देखिए यहाँ पर पद की बात आई है तो आपको मैं बता चुकी हूँ, यानी आसान होगा समझना। पहला पद प्रधान हो और समस्त पद अव्यय हो, मतलब वो किसी स्थिति में बदले ना, वो जैसा है वैसा ही रहे, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। ठीक, फॉर एग्जाम्पल आजन्म, ठीक है, आजन्म। अब आजन्म शब्द है, अब आप इसको कैसे करेंगे? जन्म भर। आजन्म का क्या मतलब होता है? सूरदास आजन्म अंधे थे, धृतराष्ट्र आजन्म अंधे रहे, तो आजन्म मतलब जन्म से थे और मरने तक वैसे ही बने रहे, तो आजन्म। तो आजन्म का मतलब क्या होता है? जन्म भर, पूरा जन्म जितना जिए उसी स्थिति में। तो आ पहला पद क्या है इसका? आ पहला पद है और जन्म इसका दूसरा पद है। अब आप एक चीज देखिए, पहला पद प्रधान है क्योंकि ये उपसर्ग की तरह कार्य कर रहा है। जन्म एक मूल शब्द है जो कि आ उपसर्ग लगने के कारण आजन्म बन गया, वरना जन्म का अर्थ तो बर्थ से मतलब होता है, लेकिन आजन्म हो गया तो क्या हो गया? बाय बर्थ हो गया उसका मीनिंग, अगर इंग्लिश में हम समझें तो। और हिंदी में जन्म मतलब कि जन्म लेना पृथ्वी पर, लेकिन आजन्म मतलब जन्म से लेकर जब तक की बात कही जा रही है तब तक। तो ये उपसर्ग की तरह काम भी करता है, साथ ही ये पहला पद जो है वो मेन भी है, यही इसके अर्थ को बदल रहा है, वरना जन्म का अर्थ तो हमको पता था, लेकिन आजन्म लगने से उसका अर्थ बदल गया। और समस्त पद अव्यय है, ये शब्द नहीं बदलेगा, ये जहां का तहां रहेगा, ये बहुत सारे चीजों के साथ प्रयोग होता रहेगा। तो ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? अव्ययी भाव समास कहलाते हैं। एक और उदाहरण लीजिए, जैसे कि यहाँ पर ले लीजिए यथा शक्ति।
ठीक है, तो अब यहाँ पर समस्त पद है यथाशक्ति। अगर आप इसको समझें तो यथा पहला पद हो गया और दूसरा पद हो गया शक्ति, मतलब शक्ति के अनुसार, उसका मतलब होता है यथाशक्ति, कहा जाता है ना यथाशक्ति काम करें, मतलब शक्ति के अनुसार काम करें। तो यथा शब्द पहला पद और समस्त पद क्या हुआ, शक्ति, जो कि बदलता नहीं है, वो स्थायी शब्द है। ये यथा तो एक उपसर्ग की तरह बहुत सारे वर्ड्स में लग जाएगा, यथागत भी हो जाएगा बहुत सारे शब्द में, लेकिन शक्ति जो है वो प्रमुख मुख्य शब्द है जो कि मूल रूप से काम करता है। तो ऐसे आप इनको समझ सकते हैं। फिर होता है आ, दूसरा समास कौन सा है, तत्पुरुष समास। तो तत्पुरुष को समझने के लिए सबसे पहले तो कारक विभक्तियां एक बार दिमाग में ले आइए। कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से, संबंध का की के अधिकरण मैं पर संबोधन है अरे ओ। तो ये जो कारक विभक्तियां हमने आप पढ़ी थी, आपको याद कराई गई थी, मैंने भी आपको बहुत डिटेल में और बहुत अच्छे से इसको पढ़ाया है। नहीं देखा हो तो भाई वीडियो एक बार रिव्यू कर लेना, उसको भी एक बार देख लेना, क्योंकि जिनको कारक विभक्तियां बहुत अच्छे से समझ में आई हैं उनको तत्पुरुष समास तो चुटकियों में समझ में आने वाला है, और जिनको कारक विभक्ति नहीं आई है समझ में वो यहाँ से पहले पढ़ लें, लेकिन कारक का वीडियो जरूर देख लें। तो जिस समास में दूसरा पद प्रधान हो, दूसरा पद यानी सेकेंड वर्ड जो है वो प्रधान हो और समास करने पर कारक चिन्ह का लोप हो जाए, लोप यानी होता है गायब, ये लोप गायब हो जाए उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। समझ में आया? दूसरा पद प्रधान हो, जो कारक विभक्ति है उसका लोप हो जाए, वहां तत्पुरुष समास होता है। आप देखिए रेखांकित क्या होता है? रेखांकित अंडरलाइन को हम कहते हैं, रेखा खींच देने को रेखांकित। तो अब देखिए रेखा से अंकित, ठीक। अब अगर हम इसके पद की बात करें तो पहला पद है रेखा, दूसरा पद है अंकित। तो आपने देखा दूसरा पद प्रधान होता है, पहला पद तो रेखा है भाई, लाइन है, ठीक है, लेकिन लाइन अगर यहाँ खिंच गई तो ये प्रधान हो गया, यहाँ खिंच गई तो ये प्रधान हो गया। मतलब जहां अंकित कर दी गई है वहां अकेली इस रेखा का कोई मीनिंग है, ये मैं कहीं भी खींच सकती हूँ ऐसे, ये मैंने कहीं भी खींच दी रेखा, कोई मीनिंग नहीं है इसका। लेकिन अगर मैं ये आपको पढ़ाते समय इसके नीचे खींच देती हूँ तो ये वर्ड प्रमुख हो जाता है, ये खास हो जाता है ना। तो यहाँ पर दूसरा पद प्रधान हो, तो ऐसे आप समझ सकते हैं। तो रेखांकित यानी रेखा से अंकित, और पहला पद है रेखा, दूसरा पद है अंकित। तो ऐसे आप इसको समझ सकते हैं। अब जो तत्पुरुष समास होते हैं वो हमने पढ़े हैं आठ प्रकार के, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तत्पुरुष समास जो है वो छह प्रकार के यहाँ पर जो कारक हैं उनसे बनते हैं, यानी दो कारक छूट जाएंगे। यहाँ पर हम छह कारकों से इनको पढ़ेंगे, यानी कर्ता और कर्म को हमने यहाँ पर छोड़ दिया है, ठीक है, कर्ता और करण को।
ठीक है, अब यहाँ देखिए तत्पुरुष छह प्रकार के होते हैं। कहाँ से कर्ता और कर्म को छोड़ा है, ध्यान दीजिएगा। संप्रदान, संप्रदान की पहचान हमने क्या पढ़ी थी? के लिए, के द्वारा, मदद के लिए, जब किसी के लिए हम कुछ काम करते हैं, माँ ने मेरे लिए आज मिठाई बनाई है तो मेरे लिए, ऐसे वाक्यों का जब हम प्रयोग करते हैं, के लिए का प्रयोग उसकी विभक्ति चिन्ह के लिए होता है, उससे संबंधित यहाँ हम शब्द ढूंढेंगे। जिस संप्र, जिसमें संप्रदान कारक की विभक्ति के लिए का लोप हो जाए, मतलब वो गायब हो जाती है, उसे संप्रदान तत्पुरुष कहा जाता है। जैसे देशभक्ति, अगर मैं आपसे कहूँ कि सबके दिलों में, आपके दिल में, मेरे दिल में देशभक्ति होनी चाहिए, तो क्या मीनिंग है देशभक्ति का? उसको जब आप विग्रह करेंगे तो क्या होगा? देश के लिए भक्ति। किसके लिए भक्ति होनी चाहिए दिल में? देश के लिए भक्ति। तो देश और भक्ति, तो यहाँ पर इस प्रकार हम उसको, पहला शब्द है देश, दूसरा है भक्ति, लेकिन इसका विग्रह करेंगे तो ये के लिए शब्द आने के कारण ये कौन सा समास है? तत्संप्रदान तत्पुरुष समास है। एग्जाम में कई बार आपको ये तत्पुरुष समास का कौन सा भेद है ऐसा प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, या विग्रह जैसी करके देखेंगे तो ये कारक विभक्ति आपको दिख जाएगी, समझ में आ जाती है। तो ये विभक्ति से आप बताएंगे कि कौन सा समास है, तो ये तत्पुरुष संप्रदान तत्पुरुष समास है। अगले की ओर चलते हैं, करण तत्पुरुष। अब करण की पहचान क्या है? से। कौन सा से था? सहायता का से। बच्चा साइकिल से स्कूल जाता है, है ना, वहां चाकू से फल काट रही है, मैंने पुस्तक से आपको पढ़ाया, तो से यहाँ पर हेल्पिंग से है, मतलब मदद का से है। तो आप इसको कैसे पढ़ेंगे? जिसमें करण कारक की विभक्ति से का लोप हो जाता है, करण तत्पुरुष समास कहते हैं। जैसे हस्तलिखित, मैंने आपको बताया कि ये पुस्तक महात्मा गांधी के समय की है और आपने संग्रहालय में देखी, मैंने आपको बताया ये पुस्तक हस्तलिखित है। हस्तलिखित मतलब उनके हाथों से लिखित है। क्या लिखेंगे? हस्त यहाँ पर तत्सम शब्द है जिसका अर्थ होता है हाथ, तो यहाँ पर हाथ, हस्त से लिखित यानी हाथ से लिखित, तो हस्त लिखित, तो हस्तलिखित का अर्थ क्या हुआ? हाथ से लिखित। तो यहाँ पर से विभक्ति का लोप हो जाएगा और जब समस्त पद बनेगा तो क्या बनेगा? हस्तलिखित। पर आप लोग कॉपी में वो वाला लिखते हैं ना, ये तो समझने के लिए होता है हस्तलिखित। तो आप लिखेंगे ना, ये जो पांडुलिपियां हैं ये हस्तलिखित हैं, ये ताम्रपत्र हैं, ये जो हस्तलिखित हैं, इन पर उस समय लोगों ने लिखा है, तो हस्तलिखित। कर्म तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे? जिसमें कर्म कारक की विभक्ति को का लेप हो जाता है। जब हमने पढ़ा था तो हमने कर्ता कर्म को पढ़ा था ना, तो को विभक्ति का यहाँ पर लोप हो जाएगा। तो यहाँ पर आप कैसे देखेंगे? गगन चुंबी, गगन को चूमने वाला गगन चुंबी कहलाता है, गगन को चूमने वाला, तो कर्म कारक। फिर है अपादान तत्पुरुष, यानी कर्म कारक तत्, कर्म तत्पुरुष समास कहलाएगा। अपादान जिसमें अपादान कारक की विभक्ति से का लोप हो जाए। अब ये कौन सा वाला से है? अलग करने वाला से है, ठीक है, अलग करने वाला से है। पेड़ से पत्ते गिरते हैं, बच्चा साइकिल से गिर गया, हिमालय गंगा से निकलती है, मतलब अलग होने वाला से पढ़ रहे हैं हम। रोग मुक्त, अब बच्चा जो रोगी है वो क्या हो गया? रोग से मुक्त हो गया। मतलब मुझसे पूछा आपने, मैम अब आप कैसी हैं? तो मैंने आपको बताया बेटा अब मैं रोग मुक्त हूँ। रोग मुक्त मतलब जो मुझे मलेरिया हुआ था या सर्दी जुकाम हुआ था वो अब ठीक हो गया है, मैं उससे मुक्त हो गई हूँ, रोग अब चला गया है, मैं अलग हो गई हूँ, मतलब अलगाव का भाव है। तो रोग मुक्त यानी रोग मुक्त, रोग से मुक्त, शोक मुक्त, शोक से मुक्त। तो यहाँ पर रोग मुक्त इस प्रकार आप देखेंगे अपादान तत्पुरुष की ये पहचान होते हैं, कैसे उनको पहचाना जाता है। संबंध कारक, संबंध तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष जिसमें संबंध कारक की विभक्ति का, के, की का लोप हो जाए, यानी यहाँ पर दो लोगों के बीच में कोई रिश्ता बताया जाता है उसे संबंध तत्पुरुष कहते हैं। जैसे राजकुमार, राजा का कुमार, राजपुत्र, राजा का पुत्र, राजकन्या, राजा की कन्या, राजमहल, राजा का महल। तो राजा और महल की विशेषता, राजा और पुत्र की विशेषता बताई जा रही है। तो ये का विभक्ति का लोप हो जाता है और यहाँ पर जो शब्द बनता है वो कैसा बनता है? राजकुमार, राजा का कुमार। तो यहाँ पर ऐसे आप इसको संबंध तत्पुरुष के अंतर्गत समझ सकते हैं। अंतिम है अधिकरण तत्पुरुष, यानी संबोधन नहीं है यहाँ पर और कर्ता नहीं है, ये बात ध्यान दें। हमने शुरुआत में मैंने आपको बता, बताया था कर्ता और कर्म नहीं है, तो क्षमा करें, कर्ता और संबोधन नहीं है। अधिकरण यानी कि मैं और पर, मैं और पर ये स्थानवाचक शब्द हैं, तो यहाँ पर आप अधिकरण कारक की विभक्ति मैं और पर का लोप हो जाता है। अब अधिकरण कारक क्या होते हैं? जैसे कि गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश या गृह पर प्रवेश करना, गृह प्रवेश एक रस्म होती है ना, नए घर का शुभारंभ जब होता है तो गृह में प्रवेश क्या कहलाएगा? गृह प्रवेश। तो गृह और प्रवेश, तो यहाँ पर मैं स्थानवाचक शब्द बनाने के कारण वन, वन प्रदेश, वन में प्रवेश, वन प्रवेश, इस तरीके से आप यहाँ पर इसको समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने जो कंप्लीट किया तो इसमें आपने तत्पुरुष समास की छह विभक्तियों के आधार पर तत्पुरुष कारक को समझ लिया है। तो अब मुझे लगता है तत्पुरुष कारक तक आपको समझ में आ गया होगा। तत्पुरुष के हमने छह भेद पढ़े, यानी पहला कारक हमने पढ़ा अव्ययी भाव समास, दूसरा पढ़ा तत्पुरुष समास। अब पढ़ेंगे हम तीसरा समास। तीसरा समास क्या है? इसमें पहला पद विशेषण होता है। अब आप याद करिए, जब मैंने आपको विशेषण पढ़ाया था तो दो शब्दों से हमने परिचय प्राप्त किया था, विशेषण और विशेष्य।
ठीक है, तो विशेषण क्या थे? जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बता रहे हैं वो क्या थे? विशेषण थे। और जिन शब्दों की विशेषता बताई जा रही है वो क्या थे? विशेष्य थे। लाल गुलाब का उदाहरण आपको याद होगा, हमने पढ़ा था। तो लाल गुलाब में लाल तो है विशेषण, लेकिन लाल क्या है, किस शब्द की विशेषता बता रहा है ये लाल शब्द? तो वो गुलाब की विशेषता बता रहा है, इसीलिए जो गुलाब हुआ वो क्या हुआ? विशेष्य हुआ, क्योंकि वो गुलाब की विशेषता बता रहा है। तो अब यहाँ पर भी आप देखेंगे, यहाँ पर भी विशेषण और विशेष्य का मिलन होने वाला है। इस समास में पहला पद विशेषण और दूसरा पद विशेष्य होता है, इस अथवा एक पद उपमान और दूसरा उपमेय होता है। जैसे पीतांबर। अब पीतांबर का जब आप समास विग्रह करेंगे तो क्या करेंगे? पीत है जो अंबर, पीत मतलब पीला, पीत का अर्थ होता है पीला। अक्सर पीले वस्त्रों में आपने कौन से भगवान को देखा है? आपने विष्णु जी को देखा होगा या आपने कृष्ण जी को देखा होगा, वो हमेशा पीले कपड़े पहनते हैं, है ना, और विष्णु जी तो खास तौर पे। तो पीताम्बर अक्सर उनको कहा जाता है जो पीले वस्त्र पहने, मैं पहनूं या आप पहनो तो भी शायद कहा जाने लगे, लेकिन जैसे ही पीताम्बर शब्द का प्रयोग किया जाता है हमें तुरंत कौन याद आते हैं? विष्णु भगवान याद आते हैं। तो यहाँ पर खास बात क्या है? अंबर यानी पीत यानी पीला, और अंबर यानी पीत धन अंबर, अंबर यानी कपड़े, कपड़े की विशेषता क्या है कि वो पीला है। तो अंबर क्या हुआ? विशेष्य हुआ, और पीत यानी पीला क्या हुआ? विशेषण हुआ। ठीक है, विशेषण हुआ। तो इस प्रकार एक शब्द विशेषण है, दूसरा विशेष्य है। तो इस आधार पर ये कौन से समास कहलाएंगे? कर्मधारय समास कहलाएंगे। यानी कर्मधारय समास जब भी आप पढ़ें तो आप पहचानने के लिए देखें क्या विशेषण विशेष्य का प्रयोग इसमें हो रहा है, यदि हाँ तो आप बिल्कुल उसे कर्मधारय टिक कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए महाराजा। अब महाराजा कौन होते हैं? महान है जो राजा, यानी वो राजा जो महान है। राजा की विशेषता क्या है कि जो महान है वो क्या हुआ? महाराजा, कर्मधारय समास। नीलकंठ, कंठ यानी गला, नील यानी नीला, नीला है कंठ जिसका, यानी वो व्यक्ति जिसका कंठ कैसा है? नीला है। तो व्यक्ति हो गया विशेष और नीला हो गया विशेषण। तो नीलकंठ। कनक लता, कनक का अर्थ आपने देखा है सोना होता है और लता मतलब बेल होता है, सोने जैसी बढ़ती हुई बेल। तो कनक के समान, कनक के समान है ये, कनक के समान लता, सोने से के जैसी लता। तो यहाँ पर कनक का अर्थ कनक हो गया विशेषण और लता हो गई विशेष्य। मुख चंद्र, मुख रूपी चंद्र, मुख किसके समान सुंदर है? चंद्रमा के समान सुंदर है। तो मुख हो गया विशेष्य, लेकिन यहाँ पर चंद्रमा, सॉरी, मुख हो गया विशेषण और चंद्रमा हो गया किसका, विशेष्य हो गया। तो इस प्रकार हमने यहाँ पर एक विशेषण, एक विशेष्य, एक विशेषण, एक विशेष्य को पढ़ा, जो कि हमें बताता है कि कर्मधारय समास। पहचानने के लिए बस आपको विशेषण और विशेष्य को पहचानना है। क्लियर हो रहा है ना सबको अच्छे से? कमेंट बॉक्स में एक बार फटाफट यस और नो लिख दीजिए। अब आया है बच्चों का सबसे प्रिय और सबसे आसान समास, द्विगु समास। द्विगु समास की सबसे प्रमुख जो विशेषता है कि इसमें जो पहला पद होता है वो होता है भाई संख्यावाची, और ये बच्चों को पहचानना हो जाता है बेहद आसान। अगर आपने संस्कृत की गिनती पढ़ी है, नंबर्स पढ़े हैं बस, तो फिर आपका काम हो गया। यानी यहाँ पर जितने शब्द आप पढ़ेंगे वो कोई ना कोई नंबर से संबंधित जरूर होंगे। तो अब hindi प्लस मैथ्स आप यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो पहला पद यानी जो पहला वर्ड होता है, पहला लेटर जो होता है वो कोई ना कोई संख्यावाची होता है। तथा समस्त पद किसी भी समूह का बोध कराएं उसे द्विगु समास कहते हैं। चौराहा, चार राहों का समूह या समाहार। तो चौराहा चार, नवरत्न नौ रत्नों का समूह। सोचिए जरा कमेंट बॉक्स में मुझे फटाफट फटाफट बताइए ऐसे कौन से हो सकते हैं शब्द। तो कुछ और शब्द मैं यहाँ पर लिखती हूँ, जैसे कि दोपहर, नवग्रह आप लिख सकते हैं, नवग्रह आप लिख सकते हैं, सप्त ऋषि आप लिख सकते हैं, त्रिनेत्र आप लिख सकते हैं, त्रिभुवन आप लिख सकते हैं। अब यहाँ देखिए, अब संस्कृत आप लोग पढ़ते हैं, पहला शब्द जो है वो संस्कृत का कोई ना कोई संस्कृत का बोल सकते हैं या तत्सम भाषा का बोल सकते हैं। तो यहाँ देखिए, दोपहर में दो छुपा हुआ है, नव में नौ ग्रह छुपे हुए हैं, सप्त ऋषि में सात ऋषि छुपे हुए हैं, त्रिनेत्र त्रि मतलब तीन होता है, त्रिनेत्र शिव जी को बोला जाता है, त्रिभुवन मतलब तीन भुवन का संसार का जो स्वामी है वो भी शिव जी के लिए कहा जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो चार पाई आप कह सकते हैं, चार पाई मतलब चार पायों का समूह जो खाट होता है उसके लिए कहा जाता है। नवरात्रि आप कहते हैं। फिर सप्ताह यानी सात दिनों के समूह को आप सप्ताह कहते हैं। पूजा पाठ में आप एक पंचद्रव्य पंचगव्य बनाते हैं भगवान को भोग लगाने के लिए, पांच चीजों का जो मिश्रण पंचमेवा आप कहते हैं, तो पांच चीजों का मिश्रण। आकाश में जो आप जो देखते हैं आकाश गंगा, सप्त ऋषि आप सात तारों का समूह देखते हैं तो आप सप्त तारामंडल कहते हैं उसको। तो ऐसे बहुत सारी जो चीजें हैं, अष्टांग योग कहा जाता है। तो हर संख्या से जुड़ा हुआ, जैसे श से षटकोण हम बचपन से पढ़ते हैं, तो वो षटकोण क्या है, छह कोण बने हुए हैं जिसमें वो षटकोण कहलाता है। तो कोई ना कोई यहाँ पर नंबर यानी संख्या पहला पद होती है और बस वही आपकी पहचान है द्विगु समास को पहचानने की। तो जो भी बच्चे संख्या से संबंधित तुरंत पहचान लेंगे वो उसको तुरंत समझ जाएंगे।
तो इस प्रकार उसको विग्रह कैसे करते हैं? चौराहा यानी चार राहों का समूह या समाहार, नवरत्न नौ रत्नों का समूह, नवरात्रि नौ रात्रियों का समूह, सप्तऋषि सात ऋषियों का समूह। तो उसका विग्रह करने का जो तरीका है वो बस देख लें कि ऐसे फैला के जब उसको लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं। अब पहला पद यहाँ पर देखिए संख्यावाची है और दूसरा पद तो जो उसका विशेष शब्द है वो है ही वहां पर। तो इस प्रकार बच्चों का प्रिय और सबसे आसान वाला जो है वो कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ आपने जो चार समझ लिए हैं, बचे हैं दो और काम है बहुत आसान। अब आया द्वंद्व। क्या होता है द्वंद्व? जब आपने महाभारत के समय की कुछ कहानियां पढ़ी होंगी तो आपको पता होगा कि महाभारत में द्वंद्व युद्ध होते थे। तो द्वंद्व युद्ध उन दो राजाओं के बीच में हुआ करते थे जो शक्ति के और पौरुष के बल से एकदम समान होते थे। ऐसा नहीं होता था कि एक पहलवान टाइप है और एक कमजोर टाइप है, वो द्वंद्व युद्ध नहीं होता था। द्वंद्व मतलब समान शक्तियों वाले दो लोग। तो ऐसा ही ठीक कुछ कुछ यहाँ पर भी हम पढ़ने वाले हैं द्वंद्व समास में। द्वंद्व यानी यहाँ पर जो दो पद दिए हैं, दो, अब आप पद से तो परिचित हो ही चुके हैं, दोनों जो पद यानी शब्द हैं वो आपस में बिल्कुल समान होंगे। आप किसी एक को प्रमुख या बहुत खास या दूसरे को आप कमतर नहीं आंक सकते। सपोज that मैं अगर आपसे कहूँ कि आप अपने मम्मी या पापा में से किसी एक को चुनो, आपको किसी एक को चुनना है, तो शायद आप सोचने का समय मांगो, एक दिन, दो दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, आप आखिरकार इसी सवाल के साथ जवाब के साथ लौटेंगे कि नहीं मैम हम तो डिसाइड कर ही नहीं पाए कि एक कौन हमें चाहिए, क्योंकि वो दोनों आपके लिए इक्वल हैं। अगर मम्मी पापा से पूछा जाए कि आपके बेटा या बेटी में से कोई एक हमें दे दो, तो क्या वो डिसाइड कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि आप दोनों उनके लिए बिल्कुल समान हो। तो ऐसी ही चीज़ें यहाँ द्वंद्व समास में आपको सम-, समझनी है, जिसमें दोनों चीज़ें इतनी हद तक समान होती हैं कि आप किसी एक को प्रमुखता दे ही नहीं सकते। तो यहाँ पर दो जो उदाहरण मैंने आपको माता पिता और बेटा बेटी के दिए, इन उदाहरणों के अलावा भी यहाँ बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, वो हम यहाँ पर पढ़ते जाएंगे। जिस समास में दोनों पद समान होते हैं, यानी ना आप इसको खास कह सकते हो ना इसको, ना ये वाला खास ना ये, बल्कि ये दोनों कैसे हैं, बिल्कुल इक्वल। यानी मैथ्स में आप जो पढ़ते हैं ना इक्वल का साइन बराबर, तो बस ये भी यहाँ पर बराबर ही है। तथा उसके बीच में अगर और लिखा हुआ है तो वो और का लोप हो जाता है। लोप मतलब उसको हटा दिया जाता है, उसके स्थान पर डैश लगा दिया जाता है, और अगर डैश लगा होता है तो उसके स्थान पर और, और लिख दिया जाता है। तो आपके परीक्षा में किस तरीके का प्रश्न आ रहा है, समस्त पद आ रहा है, विग्रह करने कहा जा रहा है, या विग्रह आ रहा है, समस्त पद बनाने को कहा जा रहा है, तो वो आपको एट प्रेजेंट ही देखना पड़ेगा कि परीक्षा में प्रश्न किस तरीके से पूछा गया है।
समस्त पद दिया है अगर तो आपको उसमें और लगा के उसको विग्रह करना है। अगर समास विग्रह दिया है तो आपको और हटा के डैश लगाना है और छोटा शब्द बना देना है। तो ये तो हुआ भाई आपकी परीक्षा में किस तरीके से आएगा उस पर बातचीत। यहाँ देखते हैं जिसमें दोनों पद समान हो और या का का लोप हो जाए उसे द्वंद्व समास कहते हैं। अब जैसे दाल भात, तो दाल और भात जोड़ा है उसका, आप अकेली दाल को भी नहीं खा सकते, अकेला चावल भी नहीं, वो तो पेयर ही है दाल चावल का, तो भात यानी चावल होता है। तो दाल और चावल, तो यहाँ पर दोनों को आप प्रमुखता से, दोनों को प्रमुखता देंगे। रात और दिन, भाई अगर दिन नहीं होगा तो रात का क्या महत्व, और रात ही चलती रहेगी तो दिन का कब होगा। तो रात और दिन में से भी किसी एक को आप प्रमुखता नहीं दे सकते, दोनों बिल्कुल समान है। कुछ और अगर हम यहाँ लिखें तो माता और पिता, माता पिता, ठीक है, भाई बहन, सुबह शाम, सुबह शाम, यहाँ पर मैं डैश लगा रही हूँ लेकिन आपको यहाँ पर और लगा के लिखना है सुबह शाम। और फिर पाप पुण्य, पाप क्यों पाप है दुनिया में, क्योंकि हमें पता है कि पुण्य क्या है और पुण्य क्या है दुनिया में। जो पाप अगर करके आपको सजा मिल रही है तो उसके बदले में जो है वो पुण्य है। ऊपर नीचे दाएं बाएं, पाप पुण्य, योग्य अयोग्य, बहुत सारे राम लक्ष्मण, अक्सर आपने भगवानों के नाम देखे होंगे, वो भी इसी तरह डैश लगे के लगा के लिखे रहते हैं, लेकिन जब उन्हें हटाया जाता है तो और शब्द का प्रयोग किया जाता है। जैसे राम और सीता, भगवानों के नाम भी अक्सर हमेशा इसी तरीके से साथ में लिए जाते हैं। राम और सीता, राधा और कृष्ण, शिव और पार्वती, तो यहाँ पर विष्णु और लक्ष्मी, तो यहाँ आप इनको देखेंगे किसी एक को आप खास नहीं कह सकते, दोनों पद बिल्कुल समान होते हैं, शब्द बिल्कुल बराबर होते हैं और उनको आप कम ज्यादा नहीं रख सकते। तो वो सब क्या कहलाएंगे, द्वंद्व समास के अंतर्गत आते हैं। इस तरीके से विग्रह करने कहा जाए तो आप और लगा देंगे और समस्त पद लिखने कहा जाए तो और हटाकर डैश लगा देंगे। ये आपको अपने बुद्धि विवेक से जैसा प्रश्न पूछा जा रहा है उस हिसाब से आप करेंगे। अंतिम समास है हमारा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि जहां दोनों पद गौण होते हैं, मतलब दोनों पद बिल्कुल खास नहीं होते, वो किसी तीसरे अर्थ की कल्पना करते हैं। ना तो ये पहले वाला ना ये पहले वाला, ये दोनों यहाँ खत्म हो जाएंगे और एक नया स्पेशल वर्ड यहाँ पर वो बना लेते हैं। और दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, जहां पर कोई भी पद प्रधान ना हो वहां बहुव्रीहि समास होता है। समझ में आया? अब बहुव्रीहि समास जैसे पीताम्बर, अभी यहाँ पर पीताम्बर हमने ऑलरेडी कर्मधारय में पढ़ा था। आप कंफ्यूज होंगे कि मैम आपने पीताम्बर तो हमें कर्मधारय में भी बताया था, लेकिन वहां विशेषण और विशेष की दृष्टि से बताया था। अब देखेंगे आप यहाँ पीत यानी पीला, अंबर यानी वस्त्र, पीला है अंबर अर्थात जब भी ये बात कही जाएगी तो आपको पीला अंबर पर कौन याद आएगा, या तो विष्णु जी या कृष्ण जी। अब यहाँ पर कुछ और मैं आपको एग्जाम्पल्स यहाँ लिखे नहीं है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि आप उससे बताइएगा। जैसे मैं बोलूँगी त्रिनेत्र, ठीक है, तो त्रिनेत्र जब भी बात कही जाएगी तो जिसकी तीन आंखें हैं वो त्रिनेत्र होता है। तो तीन आंखों वाला कोई राक्षस भी हो सकता है, लेकिन जैसे ही हम त्रिनेत्र बोलते हैं हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ शिव जी का नाम आता है। तो यहाँ पर ऐसे शब्द जिसमें ना पहला पद प्रधान हो ना दूसरा प्रधान हो, लेकिन वो जो तीसरा कल्पना की गई है बस उसी का ध्यान आपको आएगा, तो वो कौन सा समास होता है, बहुव्रीहि समास होता है। कर्मधारय और बहुव्रीहि समास अलग-अलग होते हैं, उसमें कंफ्यूज ना हो। बहुत सारे उदाहरण कॉमन की दृष्टि से भी लिए जाते हैं, लेकिन आपको वहां पर कंफ्यूज नहीं होना है। अगर बात विशेषण विशेष्य के आधार पर पूछी जा रही है तो कर्मधारय होगा, और अगर दोनों पद प्रधान नहीं होकर तीसरे किसी नए अर्थ की बात की जा रही है तो वो बहुव्रीहि होगा। यहाँ पर देखिए एक छोटा सा डिफरेंस दिया भी है, इसको भी हम देख लेते हैं। समास के कुछ उदाहरण ऐसे हैं जो कर्मधारय और बहुव्रीहि में एक साथ प्रयोग किए जाते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ना पीताम्बर, फिर ऐसे नीलकंठ एक शब्द है। ये सारे शब्द ऐसे हैं जो कर्मधारय के एग्जाम्पल्स में भी आ जाते हैं और बहुव्रीहि में भी आ जाते हैं, लेकिन इनका अंतर जानने के लिए एक छोटी सी ट्रिक है और इनका विग्रह करके आप देखें, फिर प्रश्न को देखें क्या पूछा जा रहा है, तो आप उसके आधार पर उत्तर लिख सकते हैं। अब देखिए जैसे नीलकंठ है, ये हमने कहाँ पर पढ़ा था इसके पहले, कर्मधारय में। नीला है जो कंठ, तो वहां पर कर्मधारय है, लेकिन नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, आप शिव जी को नीलकंठ कहते हैं ना, एक पक्षी भी नीलकंठ होता है और शिव जी को भी आप नीलकंठ कहते हैं। तो जब नीला है कंठ जिसका अर्थात शिव, तो बहुव्रीहि। तो जब आप विग्रह करेंगे ना तो आप ऐसे करके लिख लें, आप जब कंफ्यूज हो तो आप ऐसे करके लिख दें, आप एग्जाम में भी ऐसा कर सकते हैं। अगर विकल्प नहीं है, एक ही चुनना है तो एक अलग बात है, लेकिन अगर लिखने कहा जा रहा है तो ऐसा अगर आपने लिखा है नीला है जो शिव, तो आप कर्मधारय लिख दें, लेकिन नीला है जो अर्थात जिसमें शिव खास तौर पर आपने लिखा है तो आप उसको बहुव्रीहि कहें, ठीक है। पीला है जिसका वर्थ हस्तात्र, कोई भी आंटी जो पीली साड़ी पहनी है तो कर्मधारय समास, लेकिन पीला है जिसका वस्त्र अर्थात पीताम्बर, तो यहाँ पर श्री कृष्ण या विष्णु का नाम ही आएगा। वीणा पाणी, जिसके हाथ में वीणा हो, मान के चलो आपकी कोई सहेली है वो वीणा पकड़ के खड़ी है तो आप उसे वीणा पाणी कह सकती हैं, लेकिन हम वीणा पाणी वर्ड सुनते ही किसका ध्यान करते हैं, सिर्फ और सिर्फ सरस्वती माँ का। तो सरस्वती माँ वाला वीणा पाणी शब्द किसके अंतर्गत आएगा, बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आएगा। तो यहाँ पर बहुत छोटा सा डिफरेंस है, लेकिन अगर ये डिफरेंस आप समझ लेंगे ना तो ये काम बहुत आसान हो जाएगा।
थोड़ा सा एक और कंफ्यूजन आपको जो हो सकता है वो है बहुव्रीहि और द्विगु समास में। अब बहुव्रीहि में भी आपने देखा कि चार नेत्रों वाला, सॉरी तीन नेत्रों वाला उदाहरण मैंने आपको दिया कि त्रिनेत्र जब भी बात होगी शिव जी को कहा जाएगा। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि जब भी किसी समास में पहला पद संख्यावाची हो तो आप उसे द्विगु समास कहेंगे। तो आप कहेंगे कि मैम हम यहाँ पर पहचानेंगे कैसे, कंफ्यूजन तो हो ही जाएगा। तो आप इसको भी विग्रह करके देखें, विग्रह मतलब थोड़ा डिटेल में लिख कर देखें। द्विगु समास का पहला पद संख्यावाचक विशेषण होता है और दूसरा पद उसका विशेष्य होता है। लेकिन बहुव्रीहि समास में जो पूरा पद होता है वही विशेषण का कार्य करता है। ऐसे कुछ उदाहरण हैं जिन्हें दोनों समासों में रखा जा सकता है। विग्रह करने पर ही स्थिति स्पष्ट होती है। आप जैसे चतुर्भुज, ठीक है, आप शिव जी की आरती गाते हैं ना, ओम जय शिव ओमकारा, तब उसमें चतुर्भुज शब्द आता है। तो चतुर्भुज मतलब जिसकी चार भुजाएं हैं। अगर आप मैथ्स पढ़ते हैं तो आप इसको भी चतुर्भुज कह सकते हैं, इसकी चार भुजाएं हैं, ये बिल्कुल समान है चारों ओर से, तो ये भी चतुर्भुज हो गया, ठीक है। इसको भी आप बोल सकते हैं चार भुजाओं का समूह, तो ये द्विगु समास के अंतर्गत आएगा, क्योंकि अगर आप मैथ्स की दृष्टि से इसको देखेंगे तो वन टू थ्री फोर आप इसको दिशाओं के नाम के हिसाब से पढ़ लेंगे तो ये संख्यावाची हो गया, द्विगु समास हो गया। लेकिन चार भुजाएं हैं जिसकी अर्थात विष्णु, तो चतुर्भुज विष्णु भगवान को भी कहा जाता है, तो यहाँ पर बहुव्रीहि समास हो गया। यानी विग्रह की दृष्टि से आप देखेंगे कि अगर आप चार भुजाओं का समूह अकेला कह रहे हैं तो वो द्विगु समास, क्योंकि वहां फोर्स किस पर है, चार भुजाओं पर है। लेकिन चार भुजाएं हैं जिसकी अर्थात विष्णु, तो आप यहाँ पर विष्णु भगवान के लिए चतुर्भुज कह रहे हैं कि चार भुजाधारी हैं वो, तो यहाँ पर वो बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आएगा। तो विग्रह कर कर देखना आपके लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि कई उदाहरण एक जैसे और कॉमन है। तो इस प्रकार हमने आज यहाँ पर कंप्लीट किया अपना समास। तो समास क्या कहते हैं, जो दो या दो से अधिक शब्दों के जब संक्षिप्तीकरण की प्रक्रिया होती है और उसे एक जो नया शब्द बनकर निकलता है वो कहलाता है समास। समास होते हैं छह प्रकार के, अव्ययीभाव, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, द्वंद्व और बहुव्रीहि समास। तत्पुरुष समास के भी हमने छह भेद पढ़े हैं जो कि कारक पर आधारित थे, तो वो सब आप बढ़िया रिवीजन उसका कर लीजिए। तत्पुरुष समास को समझने के पहले जिन बच्चों ने कारक का Video नहीं देखा है वो प्लीज पहले कारक को रिव्यू कर लें, ताकि उसको पढ़ के जब आप इसे पढ़ेंगे ना तो चीजें जल्दी समझ में आएंगी। और ये समास जो है इसका कर लीजिए पुनरावलोकन, क्योंकि अगले नेक्स्ट जो मैं Video लेकर आने वाली हूँ उसमें करेंगे हम इसका बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि एमसीक्यूज तो समास हुए यहाँ पर कंप्लीट, और समास जो है वो ट्वेल्थ तक सेम यही रहने वाले हैं, उदाहरण भी यही रहेंगे, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। कक्षा सात में पढ़े हुए जो उदाहरण है वो ट्वेल्थ तक और आगे तक और जीवन भर जब तक आप हिंदी पढ़ेंगे तब तक काम आने वाले हैं। तो ये जो ज्ञान है ना, ये हम पूरा लाइफ टाइम के लिए कर रहे हैं इसको कवर। ये सिर्फ कक्षा विशेष नहीं है कि सिर्फ 7th तक है, एट्थ में कुछ बदल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। परिभाषा, उदाहरण सब कुछ सेम रहेंगे, सिर्फ स्टैंडर्ड हाई होता जाता है। शब्दों का जो उदाहरण वाले शब्द होते हैं ना, बस उसका स्टैंडर्ड हाई होता जाता है, बाकी चीज़ें यही रहने वाली हैं। तो इसको कर लीजिए रिवाइज। अगले करेंगे हम अपने बहुविकल्पीय प्रश्न। तब तक के लिए एक बहुत छोटी सी बात कि Magnet Brains में जो भंडार है, खजाना छुपा हुआ है, बस उसके बारे में छोटी सी बात कि आप चाहे सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पढ़ें, हिंदी मीडियम हो, यूपी बोर्ड, बिहार बोर्ड या फिर एमपी बोर्ड, हर एक के ढेरों वीडियो, हर एक क्लास के, हर एक सब्जेक्ट के ढेरों वीडियो यहाँ मौजूद हैं। बस उन्हें देखें, खोजें और उनसे अपना लाभ उठाते चलें। प्रतियोगी परीक्षाएं की बात करूं अगर मैं, तो C U E T, N T S C जैसे एग्जाम्स हैं, ओलंपियाड्स हैं, स्पोकन इंग्लिश है, बुक्स ई बुक्स का कलेक्शन है, सब के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। बस आपको ज़रूरत है सही चीज़ को सही समय पर ढूंढने की, देखने की और उससे सीखने की। हमारे साथ बने रहने के लिए, जुड़े रहने के लिए फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम की मदद आप ले सकते हैं। हम हर जगह हैं, जो माध्यम कन्वीनियंट लगता है उससे आप हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर बिल्कुल करते रहें, क्योंकि आपका लाइक, कमेंट और शेयर करना हमारे लिए मोटिवेशन का काम करता है। हमें भी आगे बढ़ने के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत है और वो मोटिवेशन है आप। तो बस लाइक, कमेंट और शेयर करते रहिए चीज़ों को। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।